नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना श्रावण CLC Sikar से, मेरे साथ मेरे सीनियर बोटनी के सीनियर फैकल्टी सर्वेश यादव। आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से आप चर्चा करने जा रहे हैं STSE 2022 state level talent search exam 2022 जो टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के बच्चों की होती है, उसके VIDEO SOLUTION से पहले आपसे हम चर्चा करने जा रहे हैं। ये एग्जाम आज 18 दिसंबर को हुआ है, एक अच्छा एग्जाम बच्चों का गया। निश्चित रूप से आपने इसकी अच्छी प्रिपरेशन की है। ये एग्जाम मूल रूप से वो बच्चा देता है जो प्री फाउंडेशन का बच्चा होता है। तो आपकी CLC किस प्रकार से प्रिपरेशन कराती है उसकी चर्चा हम कर लेते हैं। Sikar में हम लोग 6, 7, 8, 9, 10 प्री फाउंडेशन लेते हैं, 11, 12, 13 NEET और JEE और NDA के कोर्सेज लेते हैं। Sikar में अपना खुद का स्कूल है सीबीएसई का, CLC इंटरनेशनल स्कूल, जो 26 जनवरी 2023 बसंत पंचमी से अगले साल के एडमिशन वहां स्टार्ट हो रहे हैं। राजस्थान बोर्ड का स्कूल अपना केवीएम है, कहने की बात ही नहीं है। तो Sikar में हमारा खुद का अपना स्कूल है सीबीएसई का, आरबीएसई का, NEET के लिए, JEE के लिए, NDA के लिए, और कहां से, सिक्स क्लास से। तो आप केवल स्कूल कराना चाहते हो तो आप स्कूल डाल सकते हो। आपको प्री फाउंडेशन कराना है, फाउंडेशन कराना है, टारगेट है तो जुड़ सकते हैं CLC के साथ। इसी के साथ अलवर हमारा खुद का सेटअप है, जहां हमारा खुद का स्कूल है केवीएम, वो राजस्थान बोर्ड का है। वहां 8, 9, 10 प्री फाउंडेशन है, 11, 12, 13 NEET और JEE दोनों कोर्स चलते हैं। कोरोना से पहले आप जानते हैं जयपुर सेंटर था हमारा, कोरोना में उसको हमने पोस्टपोन कर दिया था। तो 26 जनवरी 2023 वही बसंत पंचमी के दिन वापस उसको हम रीलॉन्च कर रहे हैं, रीओपन कर रहे हैं। वहां भी 8, 9, 10 चलेगा प्री फाउंडेशन, 11, 12, 13 NEET और JEE दोनों पे चलेगा। हाँ, Sikar में प्री फाउंडेशन 6, 7, 8, 9, 10 से है, अलवर जयपुर में 8, 9, 10 से। तो जुड़े CLC के साथ, एक अच्छी इंस्टीट्यूट जहां प्रॉपर बच्चों के साथ मेहनत करके जिसने एक पूरे Sikar को पहचान दी, एक व्यवस्थाओं के साथ, इसका अपना खुद का स्टडी मटेरियल, खुद की test series, एक अच्छी योग्य सक्षम टीम, एक सक्षम मैनेजमेंट के साथ एक काम करती है। तो दोस्तों देखें VIDEO SOLUTION STSE 10th class का भी और ट्वेल्थ क्लास का भी, ठीक है डियर। और अगले सेशन के सारे एडमिशन का प्रोसेस हमारा स्टार्ट हो रहा है 26 जनवरी 2023, उसमें बसंत पंचमी है, उस दिन से नए सेशन के एडमिशन स्टार्ट हो जाएंगे। तो आप Sikar आए, विजिट करें, अलवर, जयपुर, Sikar विजिट। हाँ, जयपुर का एड्रेस आप जानते हैं, वो गोपालपुरा बाईपास पे जो पहले हमारा सेंटर था उसके पास ही बिल्डिंग हमने ली है। अलवर सेंटर आप जानते ही हैं, Sikar वेल नोन एड्रेस अपने आप में है। ओके दोस्तों, नमस्कार।
मैं Narendra Kumar, team physics pre foundation CLC Sikar. आज 18th ऑफ दिसंबर 2022 जो STSE का पेपर हुआ है उसका फिजिक्स सेक्शन को सोल्व करते हैं। Physical quantity which has unit newton per KG. Newton unit होती है फोर्स की और केजी यूनिट होती है मास की। तो ये जो क्वांटिटी होती है फोर्स पर यूनिट मास, ये क्वांटिटी होती है एक्सेलरेशन। तो एक्सेलरेशन मींस ऑप्शन 4 करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं।
M and N are two object with masses 8 kg and 32 kg respectively. So जिस बॉडी का मास ज्यादा होता है उस बॉडी का इनर्शिया भी ज्यादा होता है, यानी इनर्शिया को मेजर करना है तो it will be measured by mass of the body, यानी जिस बॉडी का मास ज्यादा उसका इनर्शिया ज्यादा। तो बॉडी एन का मास 32 केजी है तो और एम का 8 केजी, तो एन का इनर्शिया ज्यादा होगा। तो option 2 N has more inertia than M, क्योंकि inertia is directly proportional to mass of body. Okay, तो ऑप्शन 2 करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। A body of mass 4 kg is moving on a smooth floor in straight line with uniform velocity. अब देखिए यहां पर आपको कहा गया with uniform velocity. Velocity uniform means velocity है कांस्टेंट और वेलोसिटी कांस्टेंट है, this means acceleration of body is zero, और एक्सेलरेशन जीरो है तो F equal to mass into acceleration जो कि होगा जीरो। तो आपसे पूछा गया कि रिजल्टेंट फोर्स, तो जो F नेट होगा वो आ जाएगा जीरो। तो option 4 is correct. Means constant velocity है, यूनिफॉर्म वेलोसिटी है, means acceleration of the body is zero and force is defined as the product of mass and acceleration of body, तो आ जाएगा जीरो ऑप्शन 4। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। Two object of masses, ratio of momentum, momentum P1 by P2, यानी M मोमेंटम डिफाइन करते product of mass and velocity of body. Mass M1 कितना 200 ग्राम 10 की पावर माइनस थ्री इंटू वेलोसिटी है आपके पास 4 मीटर पर सेकंड। M2 मास है आपके पास 400 ग्राम, आप इसको केजी में कन्वर्ट कर लें, इंटू वेलोसिटी है आपके पास 2 मीटर पर सेकंड। अगर इसको आप सोल्व करें minus three minus three eight hundred by eight hundred, तो ये फाइनली आता है सोल्व करने पर वन बाय वन। तो option 3 is correct answer. Next question पर मूव करते हैं।
When a body is immersed in a liquid, the buoyant force that acts on the body. जब किसी बॉडी को पार्शियली या फुली किसी लिक्विड में इमर्ज करते हैं तो इसके ऊपर लिक्विड की टेंडेंसी होती है कि एक वर्टिकली अपवर्ड फोर्स अप्लाई किया जाए, जिसे बायोन्ट फोर्स कहा जाता है। तो बायोन्ट फोर्स है वो ऑलवेज बॉडी के ऊपर लिक्विड के द्वारा वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन में अप्लाई किया जाता है। तो इसका आ जाएगा ऑप्शन 2। तो थ्योरेटिकल क्वेश्चन है। Next question, acceleration of all freely falling bodies. कोई भी फ्रीली फॉलिंग बॉडी वो बॉडी होती है कि जिसके ऊपर अर्थ की ग्रेविटी के बिना कोई फोर्स एक्ट नहीं करता, और अर्थ की ग्रेविटी के बिना कोई फोर्स एक्ट नहीं करता वो होती है फ्रीली फॉलिंग बॉडी। और कोई फ्रीली फॉलिंग बॉडी है तो उसके ऊपर फोर्स एक्ट कर रहा है, यानी ग्रेविटी ऑफ अर्थ, यानी ग्रेविटेशनल फोर्स। तो, तो एक्सेलरेशन है तो वेलोसिटी डिक्रीज भी हो सकती है या इंक्रीज भी हो सकती है, लेकिन एक्सेलरेशन है वो होता है कांस्टेंट। जितने भी फ्रीली फॉलिंग बॉडीज होती हैं उनका एक्सेलरेशन होता है equal to gravity of earth. तो option 3 is correct. Relative density of silver is 7.6। अब देखिए किसी सब्सटेंस की रिलेटिव डेंसिटी होती है density of substance by density of water. Relative density आपको गिवन है 7.6। डेंसिटी ऑफ सिल्वर कैलकुलेट करनी है। डेंसिटी ऑफ वाटर दे रखी है 1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। तो यहां से आप कैलकुलेट करेंगे तो डेंसिटी ऑफ सिल्वर आपके पास आ जाएगी 7.6 इंटू 1 मीन्स 7.6 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। और 1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब ये यूनिट है सीजीएस, इसको केजी पर मीटर क्यूब में कन्वर्ट किया जाए 7.6 इंटू 1000 केजी पर मीटर क्यूब। तो अपने को मालूम है कि 1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब होता है 1000 केजी पर मीटर क्यूब। तो ये आपके पास आ जाएगा 7.6 इंटू 10 की पावर 8 केजी पर मीटर क्यूब। तो 7.6 इंटू 10 की पावर, सॉरी, ये अपने पास आएगा थ्री नहीं, ये आएगा सेवन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर थ्री के जी पर मीटर क्यूब। तो अपने पास आएगा ऑप्शन फोर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर मूव करते हैं। Question number eight, value of universal gravitational constant. Universal gravitational constant की वैल्यू होती है six point six seven into ten की पावर माइनस इलेवन और यूनिट होती है newton metre square upon KG square. तो ऑप्शन करेक्ट है फोर। तो ये तो याद रखने वाला ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर मूव करते हैं। An object of mass 2 kg is moving with constant velocity. देखिए यहां पर अप्लाई करते हैं वर्क एनर्जी थ्योरम, और जो होती है कि work done will be change in kinetic energy of the body. तो change in kinetic energy, work needed to stop the body, body finally rest में आ रही है, means final kinetic energy minus initial. तो फाइनली तो बॉडी रेस्ट में आ रही है, तो kinetic energy zero, initial means half M U square, तो याद आएगा माइनस वन बाई टू, मास है आपके पास टू और इनिशियल वेलोसिटी है टू, तो ये आएगा फोर माइनस का जूल, यानी वर्क डन इक्वल टू होगा माइनस फोर। लेकिन यहां पर आपसे पूछा, पहले ही बोल दिया अगेंस्ट द ऑब्जेक्ट कितना करना पड़ेगा, यानी work done against the object. तो यहां पर आपसे ओनली मैग्नीट्यूड पूछा है, तो मींस ऑप्शन आ जाएगा फोर जूल अगेंस्ट द ऑब्जेक्ट करना पड़ेगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर मूव करते हैं। Angle between force and displacement for negative work. Work done का जो एक्सप्रेशन होता है वो होता है F S cos theta. Work done negative हो, जब थीटा जीरो है तो कोस थीटा वन, तो जब थीटा 180 डिग्री होता है 180 डिग्री के ऊपर कोस थीटा की वैल्यू होती है माइनस वन और वर्क डन आ जाता है फिर माइनस एफ एस। यानी वर्क डन नेगेटिव हो तो angle between applied force and direction of displacement है वो अगर 180 है तो वर्क डन नेगेटिव होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। तो यहां पर करेक्ट ऑप्शन होगा सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। Work force time represented by P Q R. तो आपसे पूछा कि P बाय क्यू आर किसको रिप्रेजेंट करेगा? P है वर्क, Q है फोर्स और R है टाइम। तो वर्क को हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, फोर्स को F से और टाइम को T से। अगर मैं यहां से बात करूं तो फोर्स और फोर्स एक दूसरे से रिमूव हो जाएंगे, तो ये क्या बचा S बाय T, यानी डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम। और डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम क्या होता है? वेलोसिटी। तो इसका आंसर आ जाएगा, यानी जो क्वांटिटी है P बाय क्यू आर ये फाइनली रिप्रेजेंट करेगी velocity of body. Next question पर मूव करते हैं। Correct relation for work done by gravitational force. हम जानते हैं कि work done by conservative force है वो पाथ का फंक्शन नहीं होता। Work done by conservative force initial position और फाइनल पोजीशन ऑफ बॉडी पर डिपेंड करता है, और ग्रेविटेशनल फोर्स एक कंजर्वेटिव फोर्स है, यानी work done by gravitational force is not a function of path. तो दोनों केस में वर्क डन सेम रहेगा, तो करेक्ट ऑप्शन आ जाएगा फर्स्ट, यानी वर्क डन जो है will be same in both cases. Next question के ऊपर मूव करते हैं। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूला इसको म्यू से डिनोट करूं तो ये होता है C by V. C velocity of light in vacuum and V velocity of light in medium. तो यहां से मैं बात करूं v इक्वल टू क्या आ जाएगा c बाय म्यू। C हमें गिवन है velocity of light in air three into ten की पावर एट और म्यू गिवन है 1.5। अगर ये बात करें तो ये आएगा आपके पास टू इंटू टेन की पावर टू इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकंड। तो correct answer is option 2। Next question, correct relation between object distance, image distance and focal length for spherical mirror. तो यही अपना होता है मिरर फॉर्मूला, और मिरर फॉर्मूला होता है one by V plus one by U equal to one by F. तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4। तो डायरेक्ट कोरिलेशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। Nature and focal length of a lens of power 2.0 D. First तो अगर पावर पॉजिटिव है, पावर पॉजिटिव होती है कॉन्वेक्स लेंस की, तो पहली चीज तो कॉनकेव वाले तो दोनों ऑप्शन ही इनकरेक्ट होते हैं। नेक्स्ट जो पावर होती है वो होती है 100 by F in centimetre. Power आपको गिवन है 2 इक्वल टू 100 बाय एफ, तो यहां से कैलकुलेट करो तो आपके पास आएगा एफ इक्वल टू 50 सेंटीमीटर। पावर है वो प्लस टू गिवन है तो ये आएगी प्लस, और फोकल लेंथ 50 सेंटीमीटर, और फोकल लेंथ है पॉजिटिव होती है कॉन्वेक्स लेंस के लिए, तो कॉन्वेक्स लेंस एंड 50 सेंटीमीटर, तो ऑप्शन आ जाएगा 3 correct. Image formed by a concave mirror of same size real inverted image. Concave mirror के केस में इमेज है उसकी साइज ऑब्जेक्ट साइज के बराबर हो, रियल हो, इन्वर्टेड हो, ये ऑप्शन होता है जब ऑब्जेक्ट को at the centre of curvature पर प्लेस किया जाए। यानी कॉनकेव मिरर के केस में अगर ऑब्जेक्ट को सेंटर ऑफ कर्वेचर के ऊपर प्लेस कर दिया जाए तो इमेज है वो सेंटर ऑफ कर्वेचर पर ही बनेगी, real inverted and of the same size. Next question, twinkling of star is possible. तारों, ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स यानी तारों का टिमटिमाना, ये होता है एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन की वजह से, ड्यू टू एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन। तो डायरेक्टली थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन है। Next, human eye can focus on object at, human eye can focus on objects at different distances by adjusting focal length of eye lens. This is due to, means इमेज है वो आई लेंस की इमेज ऑलवेज रेटिना के ऊपर बनेगी, लेकिन ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है वो वेरी होती रहती है according to position of object in front of the lens. तो उसके लिए ये जो होता है कि फाइनल इमेज रेटिना पर ही बने, तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस के अकॉर्डिंग आई लेंस की जो फोकल लेंथ वेरी करती है उस फिनोमिना को कहा जाता है अकोमोडेशन ऑफ आई। तो ऑप्शन 3 करेक्ट है। Next question, 12 joule of work is done to move a charge of 2 coulomb between two points of circuit from one point to another point. तो ये पोटेंशियल डिफरेंस है, उसी की डायरेक्ट डेफिनेशन है, यानी पोटेंशियल डिफरेंस डेल्टा वी वो क्या होता है, work done, work done in bringing a unit charge between one point to another point in the electric field, यानी W by Q। तो वर्क डन आपको गिवन है 2 जूल और चार्ज है 2 कूलम, तो ये क्या आ जाएगा 1 वोल्ट, और 1 वोल्ट मींस ऑप्शन 2 करेक्ट है। तो ये तो पोटेंशियल डिफरेंस की डायरेक्ट डेफिनेशन के ऊपर ही क्वेश्चन है। Next, a certain household has consumed 100 units of energy during a November month, यानी जो 1 यूनिट होती है एनर्जी की, जो हाउस होल्ड कंजम्पशन ऑफ एनर्जी है वो होती है 1 किलोवाट आवर, और ये होता है 3.6 इंटू टेन की पावर 6 जूल। अब बात करूं मैं 100 यूनिट की, तो 100 यूनिट हो जाएगा 100 इंटू 3.6 इंटू टेन की पावर 6, तो ये आपके पास आएगा फाइनली 3.6 इंटू टेन की पावर 8 जूल। तो 3.6 इंटू टेन की power 8 joule means option 2 is correct. Next question, electric power of electrical appliance. Electrical appliances की इलेक्ट्रिक पावर होती है वो डिनोट करते हैं आई स्क्वायर आर, या फिर आई और आर की टर्म में इसी को डिनोट कर सकते हैं वी स्क्वायर बाय आर, अगर पोटेंशियल डिफरेंस और रेजिस्टेंस की फॉर्म में हो। अगर वोल्टेज और करंट की फॉर्म में हो तो P इक्वल टू होता है वी आई। तो यहां पर आपके पास आ जाएगा P इक्वल टू वी आई, यानी option 2 is correct. Next question पर मूव करते हैं।
आपसे पूछा है कि इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, तो इक्विवेलेंट रेजिस्ट 2 ओम और 2 ओम रेजिस्टेंस दोनों किसमें है, सीरीज में, तो सीरीज में है तो डायरेक्टली ऐड हो जाएगा 2 प्लस 2, तो इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हो जाएगा 4 ओम। अब 4 ओम, ये आपके पास है 4 ओम, ये भी 4 ओम है और ये है 2। अब 4 ओम और 4 ओम रेजिस्टेंस किसमें है, पैरेलल में, तो इसका रिजल्टेंट हो जाएगा 2 ओम। तो ये कुछ इस तरह बन जाएगा, 4 ओम और 4 ओम का आपके पास आ गया, नहीं ये है, ये है 2 ओम रेजिस्टेंस, ये भी 4 ओम है, तो 4 और 4 का हो गया 2 और ये ऑलरेडी 4 है। अब ये दोनों किसमें आ जाएंगे, 2 ओम और 2 ओम रेजिस्टेंस सीरीज में है, तो इनका रिजल्टेंट हो जाएगा 4। तो इक्विवेलेंट सर्किट क्या बनेगा, ये हो गया 4 ओम और ये भी है 4 ओम, 4 और 4 का इक्विवेलेंट आपके पास आ जाएगा 2 ओम, और 2 ओम आंसर है 4, यानी option number 4 is correct. Means 2 और 2 ओम रेजिस्टेंस सीरीज में है, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हो गया 4 ओम। अब 4 ओम और 4 ओम दो रेजिस्टेंस पैरेलल में है तो इक्विवेलेंट हो गया 2, 2 और 2 अब है सीरीज में तो वापस 4 और 4 और 4 का 2, तो correct option is 4। Next question पर मूव करते हैं। A device which convert electrical energy into mechanical energy. हम जानते हैं कि इलेक्ट्रिक मोटर है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। The magnetic field inside a long straight current carrying solenoid, long straight current carrying solenoid है, उसके अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड होता है वो होता है uniform at all the points. तो ये आएगा is same at all the points. तो यहां पर जीरो भी इनकरेक्ट है, इंक्रीज डिक्रीज आएगा, is the same at all point, जो जी लॉन्ग स्ट्रेट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं।
कि frequency of an alternating current is 50 hertz. Frequency 50 hertz है, इसका मतलब 1 सेकंड में, यानी अल्टरनेटिंग करंट 1 सेकंड में 50 साइकिल्स कंप्लीट कर रही है। तो 1 साइकिल को कंप्लीट करने में कितना टाइम लगेगा? 1 बाय 50 सेकंड। एक साइकिल को कंप्लीट करने में टाइम लग रहा 50 सेकंड, और एक साइकिल कंप्लीट करने में जो अल्टरनेटिंग करंट है अपनी डायरेक्शन दो बार चेंज करती है, यानी एक साइकिल में डायरेक्शन ट्वाइस, यानी एक कंप्लीट साइकिल में एसी दो बार अपनी डायरेक्शन को रिवर्स करती है। तो इसने पूछा कि डायरेक्शन को रिवर्स करने में टाइम, तो एक बार रिवर्स करे उसके लिए टाइम कितना हो जाएगा? 1 by fifty into two means 1 by hundred, तो टाइम आ जाएगा 1 बाई हंड्रेड सेकेंड, यानी option 3 is correct. So we have completed physics section of STSE paper. I hope most of aspirants have done their paper very well. Thank you.
Hi students, myself Parmeshwar Sevda. हम सोल्व करने जा रहे हैं STSE पेपर। देखो chemistry question number 26, unit of density is. Density की यूनिट अगला अपने से पूछ रहा है। अपने को पता है कि डेंसिटी इज इक्वल टू होती है मास अपॉन वॉल्यूम। मास की यूनिट हम क्या रखेंगे? केजी। वॉल्यूम की यूनिट रखेंगे मीटर क्यूब। जब हम ऊपर की तरफ लेके जाएंगे मीटर को तो केजी पर मीटर क्यूब आंसर आ जाएगा। यूनिट क्या हो जाएगी? KG पर metre cube. Answer number second question. Sublimate among the following is, sublimate among the following is, sublimates मतलब जो सब्सटेंस सॉलिड से डायरेक्ट गैस में चेंज होते हैं वो प्रोसेस होती है सब्लिमेशन प्रोसेस। और जो सॉलिड जो गैस में चेंज होता है उस सॉलिड्स को हम क्या बोलते हैं? सब्लिमेट बोलते हैं। तो इसका आंसर होगा ammonium chloride. Answer number third. Next question, an example of aerosol. Aerosol का एग्जाम्पल अगला अपने को पूछ रहा है। एरोसोल का मतलब होता है डिस्पर्स्ड फेज और डिस्पर्स्ड मीडियम। अपने पास दो पार्ट होते हैं कोलोइडल सॉल्यूशन के, डिस्पर्स मीडियम और डिस्पर्स फेज। डिस्पर्स मीडियम मतलब होता है एयर, यहां पर क्या एयर। डिस्पर्स फेज मतलब होता है वाटर पार्टिकल्स, एच टू ओ। तो एयर में वाटर पार्टिकल्स प्रेजेंट होते हैं, इस टाइप के कोलोइडल सॉल्यूशन को हम बोलेंगे, इसका एग्जांपल होगा clouds. Question number next, method of separation of cream from milk. Milk से क्रीम को सेपरेट करने के लिए अपने पास सीधा सीधा आंसर देखो, क्रोमेटोग्राफी नहीं है, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन नहीं होगा, डिस्टिलेशन नहीं होगा, सेंट्रीफ्यूगेशन। सेंट्रीफ्यूगेशन से हम मिल्क से क्रीम को सेपरेट कर सकते हैं। Next question, non metal among the following, बात कर रहा है नॉन मेटल की, निम्न में से नॉन मेटल्स कौन सा है? देखो सोडियम क्या है, मेटल है, ऑक्सीजन नॉन मेटल है, पोटेशियम मेटल है, बोरॉन मेटलॉइड है। तो अपना आंसर कौन सा हो गया, second. Next question, compound among the following is, निम्न में से कौन सा यौगिक है? देखो आयोडीन एक एलिमेंट है, हाइड्रोजन एलिमेंट है, आयरन एलिमेंट है और कंपाउंड कौन है, वाटर। ठीक है। Next question, an example of chemical change among the following. Chemical change का एग्जांपल पूछ रहा है। केमिकल चेंज वो चेंज होता है जो वापस रिवर्सिबल नहीं हो सकता, मतलब इरिवर्सिबल चेंजेस होते हैं केमिकल चेंज। देखो bending of iron rod, iron rod को अगर हम बेंड कर देते हैं तो वो केमिकल चेंज नहीं होता, वो एक फिजिकल चेंज होता है, वापिस भी तो हम सीधी कर सकते हैं उसको। फ्रीजिंग ऑफ वाटर, वाटर को फ्रीज करना तो वाटर को हम वापस बॉइल भी कर सकते हैं, रिवर्सिबल प्रोसेस हो गया। कटिंग ऑफ वुड, ये भी एक केमिकल चेंज नहीं है। देखो रस्टिंग ऑफ आयरन, आयरन पर जंग लगने की प्रोसेस केमिकल चेंज में आती है। Next question, molecular formula of ammonium sulphate. Ammonium sulphate का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, देखो सल्फेट होता है S O four minus two, ammonium formula होता है एन एच फोर प्लस। जब वैलेंसी की बात करते हैं, इसकी होती है प्लस वन, इसकी माइनस टू, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो फॉर्मूला अपना क्या बनेगा, N H four whole twice S O four. देख लो कहीं पर N H four whole twice S O four, देखो second answer. Next question, mass of 0.5 mole of N two gas will be, N two gas कितना मोल है, 0.5 मोल, उसका मास पूछना है। देखो मास मोल क्या होता है, W upon M W. Mole कितना है, 0.5। अगला अपने को W पूछ रहा है, मोलिकुलर वेट क्या होता है N2 का, 28 ग्राम। W is equal to कितना हो गया, 28 इंटू 0.5, कितना ग्राम आ गया, 14 gram. Answer number first. Question number next, Zn plus CuSO4, देखो Zn मोर रिएक्टिव मेटल है, किसके कंपेयर में? कॉपर के कंपेयर में। Zn क्या करेगा, यहां से इस कॉपर को डिस्प्लेस करेगा, ठीक। Zn जो मोर रिएक्टिव मेटल है, Zn सॉलिड कंडीशन में है, CuSO4 जो एक्वस फॉर्म में है, क्या करता है Zn, यहां से Zn active metal less active metal को उसके कंपाउंड से डिस्प्लेस कर दे, तो ऐसी रिएक्शन होती है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो answer number first. Next question, the pH value of blood, pH value blood की देखो सीधी सीधी है 7.4, अपने को याद रखनी पड़ेगी 7.4, answer number third. The chemical formula of baking soda, baking सोडे का केमिकल फॉर्मूला भी अपने को याद रखना पड़ेगा, NaHCO3, answer number third. Electronic configuration of chlorine, देखो क्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगला अपने से जानना चाह रहा है। क्लोरीन एटॉमिक नंबर कितना होता है? 17। क्या लिखेंगे? One S two, two S two, two P six, three S two, three P five. देखो तीन सेल है क्लोरीन में, पहला सेल जिसमें कितना इलेक्ट्रॉन है? 2 इलेक्ट्रॉन। दूसरा सेल जिसमें कितने इलेक्ट्रॉन है? 8 इलेक्ट्रॉन। तीसरा सेल जिसमें कितने इलेक्ट्रॉन है? 7 इलेक्ट्रॉन। 2 8 7 का कॉम्बिनेशन देख लो, 2 8 7, answer number fourth. Next question, most active metal on the basis of active series. Active series में मोस्ट एक्टिव मेटल की अपने बात कर रहा है। जब हम एक्टिव सीरीज देखते हैं तो मोस्ट एस ब्लॉक के जितने भी एलिमेंट्स होते हैं मोस्ट रिएक्टिव होते हैं, तो अपने आंसर क्या है? सोडियम, जो कौन से ब्लॉक का है? एस ब्लॉक का, ठीक है। हाँ, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, एक केमिकल फॉर्मूला दिया हुआ है जिसका अपना आईयूपीएसी नाम पूछ रहा है। देखो यहां से थोड़ा हल्का मिसप्रिंट है, देखो ये क्या फॉर्मूला है, C H three C double bond O C H three, ठीक है। कौन सा फंक्शनल ग्रुप है? कीटोन। कौन सा फंक्शनल ग्रुप है? कीटोन। और कीटोन के लिए सफिक्स होता है ऑन। क्या सफिक्स होगा? ऑन। कितने कार्बन है? 3 कार्बन यहां दिए हुए हैं, 1 2 और 3। 3 कार्बन के लिए क्या आता है? प्रॉप। सिंगल बॉन्ड है कार्बन कार्बन के बीच में, प्लस एन। जब आप ऐड करेंगे तो नाम हो जाएगा प्रोपेनोन।
प्रोपेनॉन, ये देखो, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, एक रिएक्शन दी हुई है C H three C double bond O O H, जिसकी रिएक्शन एल्कोहल सी टू एच फाइव के साथ अगला करा रहा है। एसिड की प्रेजेंस में रिएक्शन हो रही है, प्रोडक्ट बनना है C H three C double bond O O C two H five plus H two O. देखो एसिड है, ये क्या है? एसिड। ये है एल्कोहल, आपस में रिएक्शन करके एस्टर का फॉर्मेशन कर रहे हैं। क्या बन रहा है ये? एस्टर। एसिड और एल्कोहल आपस में एक दूसरे के साथ एसिड की प्रेजेंस में रिएक्शन करके किसका फॉर्मेशन करेंगे? एस्टर का फॉर्मेशन करेंगे। तो कंप्लीट प्रोसेस को हम क्या बोल देंगे? एस्ट्रीफिकेशन। एस्टर का फॉर्मेशन मतलब एस्ट्रीफिकेशन। तो esterification answer number first. Next question, CuO plus H two, क्या बन रहा है? Cu प्लस एच टू। देखो यहां Cu कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट में है? प्लस टू। यहां Cu कौन सी में है? जीरो में। प्लस टू से कहां जा रहा है? जीरो में। क्या हो रहा है? रिडक्शन। एच टू यहां कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट में है? जीरो में। यहां कौन सी में जा रहा है? प्लस वन में। जीरो से प्लस वन में जा रहा है, क्या हो रहा है? ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन और रिडक्शन प्रोसेस दोनों साथ साथ चल रही हैं। तो जब ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों साथ साथ होती हैं उस प्रोसेस को हम बोलते हैं रेडॉक्स रिएक्शन। आंसर देखो रेडॉक्स रिएक्शन, ये लो जी answer number third. Next question, the gas produce the reaction of metal carbonate, किसके साथ? मेटल कार्बोनेट विद एसिड। देखो मेटल कार्बोनेट जैसे मान लो HCl की हम रिएक्शन, ये एसिड है, क्या है? एसिड। कोई भी मेटल कार्बोनेट जैसे MgCO3 ले लें, जब रिएक्शन करवाएंगे दो मोल HCl के यूज होंगे। सबसे पहले बनेगा एक Mg और दो HCl बन जाएगा MgCl2। यहां हाइड्रोजन के कितने मोल हैं? दो मोल। ये दो मोल हाइड्रोजन और यहां से एक ऑक्सीजन लेंगे, क्या बन जाएगा? H2O। पीछे यहां पर क्या रह गया? CO2 शेष रह गया। तो कौन सी गैस प्रोड्यूस हो रही है? Carbon dioxide. Carbon dioxide answer number second. Next question, Metal having highest metallic character, जो मेटेलिक करेक्टर हाईएस्ट रखता है उसको अपने को टिक करना है। देखो एस ब्लॉक से लेकर डी ब्लॉक और पी ब्लॉक की तरफ हम बढ़ते हैं तो मेटल से किस तरफ बढ़ेंगे, नॉन मेटल्स की तरफ जाएंगे। मेटल जब नॉन मेटल की तरफ जा रहा है तो मेटेलिक करेक्टर क्या होता है, डिक्रीज होता है। नॉन मेटेलिक करेक्टर क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो एस ब्लॉक के जितने भी एलिमेंट होते हैं उसमें मेटेलिक करेक्टर डी ब्लॉक और पी ब्लॉक की तुलना में क्या होंगे, कंपेयर में क्या हो जाएंगे, ज्यादा। तो आप देख लो एस ब्लॉक का कौन सा है, मैग्नीशियम एस ब्लॉक का है, बोरोन पी ब्लॉक का है, एल्यूमिनियम पी ब्लॉक का है, सिलिकॉन पी ब्लॉक का है। तो मेटेलिक करेक्टर किसमें ज्यादा हो जाएंगे, मैग्नीशियम में। Question number next, the element having electronic configuration two seven, two seven electronic configuration, total electrons कितने हो गए, टू सेवन, कितने हो गए, नाइन इलेक्ट्रॉन हो गए। फ्लोरीन देखो, फ्लोरीन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, नाइन, तो फ्लोरीन देख लो answer number first. Next question, modern periodic table is based on, किसके बेस पर मॉडर्न पीरियोडिक टेबल एडजस्ट की गई है, एटॉमिक नंबर के बेसिस पे, तो answer number second. Next question, on the moving left to right the in a period, on the moving left to right हम चलते हैं, लेफ्ट से राइट की तरफ हम चलते हैं तो क्या होगा, मेटेलिक नेचर क्या होगी, डिक्रीज होगी। अपन ने पिछले क्वेश्चन में किया था कि एस ब्लॉक, पी ब्लॉक और डी ब्लॉक, एस ब्लॉक यहां रहेगा, पी हो, डी ब्लॉक होगा और पी ब्लॉक होगा। जब हम इस तरफ से इस तरफ चलते हैं, लेफ्ट टू राइट चलते हैं, तो मेटेलिक करेक्टर क्या होगा, डिक्रीज होगा। नॉन मेटेलिक करेक्टर क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो बताओ मेटेलिक करेक्टर डिक्रीज होंगे लेफ्ट टू राइट चलने से, तो metallic nature of element is decrease, answer number अपना फर्स्ट हो जाएगा। ठीक है, next question, among the following which element have two shell, कितनी सेल रखता है, two shell, both are complete filled, दोनों सेल कंप्लीट फिल्ड होनी चाहिए। सेल भी कितनी है इसके पास, दो। तो देखो हम ऑप्शन लेते हैं हीलियम, हीलियम लेंगे, हीलियम का एटॉमिक नंबर होता है two, one S two. Shell तो कंप्लीट फिल है, परंतु सेल है कितनी इसके पास, एक ही सेल है। कितनी सेल है, एक सेल। ऑक्सीजन की हम बात करते हैं तो एटॉमिक नंबर ऑक्सीजन का एट है, one S two, two S two, two P four. Shell इसके पास दो हैं, एक सेल कंप्लीट फिल है परंतु दूसरी कंप्लीट फिल नहीं है। उसके बाद हम ऑर्गन की बात करते हैं, ऑर्गन का एटॉमिक नंबर होता है eighteen, one S two, two S two, two p six, three s two, three p six. Question ऐसे ही गलत हो गया आंसर। एस एक सेल, दूसरी सेल और तीसरी सेल। अगला बोल रहा है कितनी सेल, टू सेल। सेल कितनी होनी चाहिए, दो ही। जब ये ऑर्गन में तो कितनी सेल हो रही है, तीन सेल। नियोन देखो, नियोन का एटॉमिक नंबर होता है ten, atomic number ten, electronic configuration one s two, two s two, two p six. देखो दो सेल हैं और दोनों की दोनों सेल क्या हैं, कंप्लीट फिल हैं। तो आंसर अपना क्या बन गया, neon. Next question, acid found in orange. Orange में कौन सा एसिड होता है, तो अपने को याद रखना पड़ेगा क्या होगा, citric acid. Next question, element X form a chloride. Element एक अक्स है जो क्या बना रहा है, क्लोराइड बना रहा है। कितने क्लोराइड जोड़ रहा है, तीन क्लोरीन अपने ऊपर जोड़ रहा है। तो इस अक्स का एटॉमिक ऑक्सीडेशन नंबर कितना हो गया, प्लस थ्री। चेक कर लो ऑप्शंस में से प्लस थ्री किसका होता है, एल्यूमिनियम का। सोडियम का कितना होता है, Na प्लस वन, एल्यूमिनियम का Al प्लस थ्री, मैग्नीशियम का Mg प्लस टू और कार्बन का प्लस माइनस कितना होगा, फोर्थ, ऑप्शन नंबर सेकेंड। ठीक है students, thank you.
Hello students, myself Nikita Sabu, biology faculty team CLC। आज हम STSE 2022 के बायोलॉजी पोर्शन का सॉल्यूशन करेंगे। चलिए देखते हैं question number 51। The power house of the cell is. Power house of the cell बहुत इजी क्वेश्चन है, आपको पता है पावर हाउस कौन होता है, एनर्जी जनरेशन किस में होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में। तो करेक्ट आंसर क्या चला जाएगा, माइटोकॉन्ड्रिया। चलिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं अपन। चलिए, AIDS disease is caused by, आपको पूछा गया है एड्स डिजीज किससे होती है, वायरस से होती है, प्रोटोजोआ, फंजाई और बैक्टीरिया, किससे होती है? तो आपको पता है एड्स डिजीज कौन कॉज करता है, एचआईवी जो वायरस है ना वो कॉज करता है। तो करेक्ट आंसर बेटा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 1। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। Which plant group is called naked seed plant? ठीक है, तो आपको पता है इन तीनों में जो है वो तो सीड अपन बनते ही नहीं है। यहाँ पर जिम्नोस्पर्म में सीड बनते हैं और कैसे सीड बनते हैं, नेकेड सीड्स बनते हैं, मतलब फ्रूट से सीड्स जो है वो कवर नहीं होते हैं। ठीक है, चलिए बेटा, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ यहाँ पर करेक्ट चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। The amount of nitrogen gas in the atmosphere is, amount of nitrogen gas atmosphere में कितनी है, 78% है। So the correct answer is option number second. ठीक है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। Question number 55, the breakdown of glucose to form pyruvate takes place in. ये जो रिएक्शन है ग्लाइकोलिसिस, ये कहाँ पर होती है, ये आपसे पूछा गया है। माइटोकॉन्ड्रिया, साइटोप्लाज्म, न्यूक्लियस, क्लोरोप्लास्ट। तो ये जो रिएक्शन है बेटा ये साइटोप्लाज्म में होती है। So the correct answer is option number second. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं।
The phloem is plants are responsible for, phloem किस चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल है? आपको पता है xylem and phloem vascular tissue होते हैं, जाइलम तो वाटर के लिए होता है और फ्लोएम किसके लिए होता है? फूड के लिए। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर अपना चला जाएगा ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। Which of the following is a growth inhibitory plant hormone? आपको पता है ग्रोथ इनहिबिटर कौन होता है? ग्रोथ इनहिबिटर होता है एब्सिसिक एसिड, ठीक है। चलिए बेटा, तो ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पर अपना करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। Which part of the flower makes the fruit? ठीक है, फ्लावर में बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, आपको पता है, स्टेमन भी है, सेपल भी है, पेटल भी है, ओवरी भी है। तो कौन सा पार्ट जो है वो फ्रूट में कन्वर्ट हो जाता है आफ्टर फर्टिलाइजेशन? तो आपको पता है ओवरी जो है वो फ्रूट में कन्वर्ट हो जाती है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा अपना। चलिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। The first trophic level in food chain is, trophic levels क्या होते हैं? फूड चेन होती है, उनके ट्रॉफिक लेवल्स बनाते हैं अपन, ठीक है, इस तरीके से अपन ट्रॉफिक लेवल्स बनाते हैं। First trophic level, second, third, fourth, ऐसा ट्रॉफिक लेवल्स होते हैं फूड चेन के। तो फूड चेन के ट्रॉफिक लेवल में फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल किसका होता है? प्रोड्यूसर का होता है, ठीक है, तभी तो फूड चेन यहाँ से ही तो स्टार्ट होती है। सो करेक्ट आंसर अपना चला जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, प्रोड्यूसर्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। Water harvesting technique in Rajasthan is, ठीक है, तो राजस्थान की वाटर हार्वेस्टिंग टेक्निक कौन सी है? खादीन, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट अपना करेक्ट हो जाएगा बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। When right atrium expands then the type of blood and direction of flow is. Expand, देखो दो चीजें होती है, रिलैक्सेशन एंड कॉन्ट्रैक्शन, यानी एक्सपेंशन एंड कॉन्ट्रैक्शन, दो चीजें होती है। अब अपन से ये पूछा जा रहा है कि जब राइट एट्रियम एक्सपेंड कर रहे हैं, ठीक है, उस वक्त ब्लड कहाँ से कहाँ आ रहा है और किस टाइप का ब्लड आ रहा है। तो पहली चीज तो ये क्लियर करेंगे कि राइट एट्रियम में हमेशा, मतलब जो राइट पोर्शन है ना हार्ट का, उसमें हमेशा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड रहता है, तो वो तो अपना कॉन्सेप्ट क्लियर है। इसके बाद आपसे पूछा गया है कि डायरेक्शन ऑफ फ्लो जब वो एक्सपेंड करेगा, ठीक है, एक्सपेंड करेगा यानी कि वो उस कंडीशन में रिलैक्स है, तो यहाँ पर बॉडी से आएगा, ठीक है, तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्रॉम बॉडी, यानी अभी वो जो राइट एट्रियम है वो फिल हो रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पे ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो करेक्ट हो जाएगा अपना। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं बेटा। Specialized for conducting information via electrical impulses amongst body organ is. Information को कंडक्ट पूरी बॉडी में किसके थ्रू? इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस के थ्रू, ठीक है। कौन सी सेल्स होती हैं जो करती हैं, हम सभी को पता है, न्यूरॉन्स होती हैं, नर्व सेल होती हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। चलिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। The generation which first of all expresses dominant characters in hybridization experiment is, ठीक है, आपको पता है हाइब्रिडाइजेशन एक्सपेरिमेंट होता है, ठीक है, उसमें हम जो है पेरेंटल जनरेशन लेते हैं और फिर उससे हम एफ वन, एफ टू इस टाइप के बनाते हैं। अब हम ये बोल रहे हैं कि सारे जितनी भी प्रोजेनीज बने उनमें केवल कैसा कैरेक्टर आ जाए, डोमिनेंट कैरेक्टर आ जाए। ऐसा कब होता है? ऐसा एफ वन जनरेशन में होता है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर अपना क्या हो जाएगा बेटा, F one generation. Next question पर मूव करते हैं। Which of the following animal reproduce asexually by budding? ठीक है, बडिंग हम सबको पता है हाइड्रा में बडिंग होती है, अमीबा बाइनरी फिजन है, प्लाज्मोडियम मल्टीपल फिजन है, लेशमानिया अगेन बाइनरी फिजन है। जो हाइड्रा है वो क्या करता है, बडिंग के थ्रू एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करता है। तो अपना करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर टू। चलिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। Which hormone regulates sugar level in the blood? Blood में पूछा है अपन से, है ना, शुगर लेवल को कौन मेंटेन करता है? तो हम सभी को पता है इंसुलिन जो है वो, अम, ब्लड शुगर लेवल को मेंटेन करता है। सो करेक्ट आंसर इज फोर बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। The part of brain which is responsible for maintaining posture and balance of the body. ठीक है, ये हमको पता है कि हमारी बॉडी का पोस्चर जिस तरीके से हम खड़े हैं और बैलेंस को बनाने के लिए हमारे ब्रेन का कौन सा पार्ट रिस्पॉन्सिबल है, सेरिबेलम। ठीक है, चलिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। फिर यहाँ पर अपना सेकंड ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट पे मूव करते हैं। The largest phylum of animal kingdom is, largest phylum कौन सा है, है ना? तो लार्जेस्ट फाइलम होता है आर्थ्रोपोडा। ठीक है, हम सभी को पता है आर्थ्रोपोडा जो है वो लार्जेस्ट फाइलम में आता है एनिमल किंगडम के। नेक्स्ट पर मूव करते हैं। डिजीज कॉज्ड बाय वायरसेस। ठीक है, वायरस, चलिए अब इसमें हमको क्लियर दिख रहा है कि जो एड्स है ना, एड्स, अभी इसी टाइप का क्वेश्चन हमने पहले भी किया, ठीक है, एड्स जो है वो एक वायरल डिजीज है, ठीक है, एचआईवी जो है इसको कॉज करता है, तो यहाँ पर एड्स अपना करेक्ट आंसर चला जाएगा बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। Which of the following is not an example of bilaterally symmetrical and triploblastic animal? देखिए अब यहाँ पर है ना सभी जो हैं वो बायलेटरली सिमेट्रिकल है, बट स्टारफिश इकाइनोडर्मेटा में आता है और स्टारफिश के अंदर कैसी सिमेट्री है, अडल्ट में रेडियल सिमेट्री होती है, तो यहाँ पर ये ऑप्शन हम करेक्ट मानेंगे। ऑल्दो सभी ट्रिप्लोब्लास्टिक हैं, बट अभी हम जो, अ, कंसिडर करेंगे वो फिर हम सिमेट्री की अकॉर्डिंग कंसिडर करेंगे, तो यहाँ पर स्टारफिश जो है वो अपना करेक्ट आंसर चला जाएगा बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। Which scientist discovered cell first? हम सभी को पता है कि रॉबर्ट हुक ने सेल को सभी सबसे पहले डिस्कवर किया था। ठीक है बेटा, okay, thank you.
Hello, myself Govind Gajan from CLC Sikar. Right now, here we are describing the solution of mathematical portions of, uh, STSE 2022.
Now the question number 71, the value of 1 upon 27 powers minus 2 upon 3 is. Now यहाँ पे अपने को पता चल रहा है 1 अपॉन 27, 1 की पावर क्या होती है 3, मतलब 1 होता है, 27 क्या होता है 3 की पावर 3, तो इसको हमने बना दिया 1 अपॉन 3 की पावर 3 और उसकी कंबाइंड पावर आपको गिवन है। क्या कंबाइंड पावर गिवन है? माइनस टू अपॉन थ्री। अपने को पता चलता है पावर की पावर ए की पावर एम की पावर एन का फॉर्मूला क्या होता है, ए की पावर एम इंटू एन, मतलब पावर्स को मल्टीप्लाई करना है, तो क्या हो जाएगा 1 अपॉन थ्री की पावर क्या हो गया 3 into minus two upon three, three से थ्री कैंसिल आउट हो गया, क्या हो गया 1 अपॉन थ्री की पावर माइनस टू। अब पावर माइनस होती है मतलब नीचे वाला फंक्शन रेसिप्रोकल हो जाएगा और इसका स्क्वायर कर देंगे तो क्या हो जाएगा nine upon one. Nine upon one को हम क्या कह सकते हैं 9, then 9 will be a correct answer, so that we can say option number first will be a correct answer. Now question number 72, question number 72 के अंदर दिया हुआ है if x minus 1 is a factor of a px, मतलब आपको पॉलिनोमियल का फैक्टर दिया हुआ है x minus 1, px equals to आपको गिवन है 4x cube plus 3x square minus 4x plus k। जब आपको फैक्टर गिवन होगा मतलब उसका क्या करेंगे पॉलिनोमियल के अंदर डिवाइड करेंगे, then remainder should be a zero. तो अब इसका जब क्या करेंगे पॉलिनोमियल के अंदर डिवाइड करेंगे, तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे रिमाइंडर थ्योरम एप्लीकेबल करेंगे। और रिमाइंडर थ्योरम में क्या करता है, जब भी आपका जो आपका जीएक्स होता है, जो फैक्टर होता है, फैक्टर को फैक्टर की फैक्टर को इक्वल टू जीरो करके हम एक्स की वैल्यू को क्या करेंगे पॉलिनोमियल के अंदर पुट करेंगे। तो यहाँ पे फैक्टर क्या है आपका x minus one, so that x minus one equal to zero. तो इससे क्या हो जाएगी एक्स की वैल्यू आ जाएगी, एक्स की वैल्यू क्या आ गई 1। अभी 1 वैल्यू हम पॉलिनोमियल के अंदर पुट करेंगे सो दैट हमारा आंसर क्या आ जाएगा 0 आ जाएगा, रिमाइंडर 0 आ जाएगा। तो यहाँ पे हम पॉलिनोमियल के अंदर पुट करते हैं, क्या हो जाएगा 4 इंटू 1 की पावर 3 प्लस 3 इंटू 1 की पावर 2 माइनस 4 इंटू 1 प्लस के। ये क्या आ रहा है रिमाइंडर आ रहा है, इक्वल टू में क्या आ जाएगा इक्वल टू में 0 हो जाएगा। अब यहाँ पे 1 की पावर 3 क्या होती है 1, 1 इंटू 4 4, 1 की पावर 2 क्या होती है 1, 1 इंटू 3 कितना होता है 3, 4 इंटू 1 कितना हो जाएगा 4, आगे माइनस है तो माइनस 4 हो जाएगा, प्लस k इक्वल्स टू 0। अब माइनस 4 से प्लस 4 कैंसिल आउट हो गया, बच क्या गया 3 प्लस k इक्वल टू 0, और 3 को क्या करेंगे ट्रांसफर करेंगे तो k इक्वल्स टू कितना हो जाएगा minus three. So we can say the value of k will be a minus three, और माइनस थ्री कौन से ऑप्शन में, option number third will be a correct answer. Now question number 73, The equation of y axis is, y axis अपने को पता चल जाए कार्टेशियन प्लेन के अंदर दो एक्सिस होते हैं, ये आपका क्या हो गया एक्स एक्सिस हो गया और ये आपका क्या हो गया वाई एक्सिस हो गया, ये दो एक्सिस है। अब ये जो आपका एक्स एक्सिस होता है ये हमारे क्या है एक्स एक्सिस है। एक्स एक्सिस पे हर जगह पे हमें पता चला value of y should be zero, y की वैल्यू क्या होती है जीरो होती है। और ये हमारा क्या है वाई एक्सिस है, वाई एक्सिस, और वाई एक्सिस पे क्या होता है value of x will be zero. यहाँ पे हर जगह पे x की वैल्यू क्या होगी जीरो। यहाँ पे क्या बोल रहा है y axis, y axis means a value of x should be a zero. अब value of x should be a zero का रिलेशन मिल रहा है, option number second will be a correct answer. तो क्वेश्चन नंबर 73 में second option will be a correct answer. In the given figure OA and OB are bisector of angle A and angle B. मतलब आपको दिया OA और OB क्या है बाइसेक्टर है, और फिर क्या दिया हुआ है एंगल C इक्वल्स टू कितना 30 डिग्री। C की वैल्यू आपको दी हुई है 30 degree. The measures of angle AOB, AOB का आपको मेजर पूछा हुआ है। तो अब यहाँ पे बात करते हैं, हमें पता चल गया angle A plus angle B plus angle C equals to कितना हो जाएगा हमारा, हमारा हो जाएगा 180 degree, because sum of all angle of a triangle should be 180 degree. आपको C की वैल्यू कितनी गिवन है 30 डिग्री, तो 30 डिग्री पुट कर देते हैं, तो क्या हो गया angle A plus angle B equals to 180 minus 30, कितना आ जाएगा 150 डिग्री। फिर देखो क्या बोला हुआ ओ ए, ओ ए ये वाली लाइन और ओ बी ये वाली लाइन, ये दोनों लाइन क्या है हमारे, ये आपका एंगल ए और एंगल बी का बाइसेक्टुअल है। So we can say this one angle should be angle A upon 2 and this angle should be angle B upon 2। ठीक है, ये आपका एंगल ए अपॉन 2 हो गया और ये आपका एंगल बी अपॉन 2 हो गया। मतलब हम कह सकते हैं O A B angle A upon 2, O B A angle B upon 2। हम बात करते हैं क्या एंगल पूछ रहा है, एंगल ए ओ बी की वैल्यू पूछ रहा है, मतलब ओ पे क्या एंगल बन रहा है उसकी वैल्यू पूछ रहा है। तो हम इन ट्रायंगल ए ओ बी हम बात करते हैं, angle A plus angle O plus angle B equals to 180 degree, ये आ गया। अब एंगल ए की जगह इन ट्रायंगल ए ओ बी हम बात करें किसमें, ये जो बात हो रही है ट्रायंगल ए ओ बी के अंदर, और ये जो हमने बात की थी ट्रायंगल ए बी सी के अंदर, ठीक है, यहाँ पे ए और बी का अगर कंफ्यूजन हो रहा है तो ये आपका एक ए बी सी के अंदर और एक ए ओ बी के अंदर बात हो रही है। अब यहाँ पे बात करते हैं एंगल ए का, ए ओ बी के अंदर ए की ए मींस क्या हो गया angle A upon 2, angle O means क्या हो जाएगा एंगल ए ओ बी, और एंगल बी क्या हो जाएगा एंगल बी अपॉन 2। अब यहाँ पे इन दोनों का एलसीएम आ जाएगा तो क्या आ जाएगा, केवल इन दोनों का अगर एलसीएम लेते हैं तो ये क्या हो जाएगा 2 times angle A plus angle B plus angle A O B, equals to कितना हो जाएगा 180 डिग्री। और angle A plus angle B हमने को पता है angle A plus angle B कितना है 150 डिग्री, तो 150 upon 2 plus angle A O B equals to 180 degree. और 150 अपॉन 2 कितना होता है 75, 75 को उधर ट्रांसपोर्टेशन कर दिया तो angle A O B equals to 180 minus 75 कितना आ जाएगा 105। Then 105 will be a correct answer. तो 105 ऑप्शन कौन सा है? Option number fourth will be a correct answer of a question number 74. Now question number 75, if two sides of triangles is a 18 centimeter and a 10 centimeter, triangle की दो साइड्स आपको दी हुई है, एक 18 है और एक दूसरी आपको 10 दी हुई है, पेरीमीटर दिया हुआ है, पेरीमीटर क्या होता है सम ऑफ ऑल साइड्स, आपको दिया हुआ है 42 सेंटीमीटर। तो इससे हम क्या कर लेंगे, पहले थर्ड साइड निकाल लेंगे, ए आपका हो गया 18, बी हो गया आपका 10, सी हमें फाइंड करना है तो सी क्या हो जाएगा 2s minus A, 2s minus A plus B कितना आ जाएगा 42 माइनस कितना आ जाएगा आपका 28, 42 माइनस 28 कितना आ जाएगा 14, मतलब सी की वैल्यू आ गई 28। अब हम बात करेंगे एस निकालेंगे, एस क्या होता है A plus B plus C upon 2, मतलब पेरीमीटर अपॉन 2, तो एस की वैल्यू आ गई यहाँ पे आपके एस इक्वल्स टू 21। फिर हम क्या करेंगे एरिया ऑफ ट्रायंगल, फॉर्मूला कौन सा लगेगा हीरोन्स फॉर्मूला। हीरोन्स फॉर्मूला क्या होता है रूट के अंदर s into S minus A, S minus B, S minus C, S की वैल्यू कितनी है 21, तो 21 इंटू 21 माइनस 18, फिर हो जाएगा 21 माइनस आपका हो जाएगा 10, देन आफ्टर 21 माइनस 14, ये तीन वैल्यूज हो जाएगी। 21 का आपका 21 हो गया और ये हो गया आपका 3 और ये हो गया आपका 11 और ये हो गया आपका 7, 7 इंटू 3 21, 21 और 21 का पेयर बन गया तो क्या हो गया 21 रूट 11। फिर आपका मेजरमेंट सेंटीमीटर के अंदर है तो centimetre square, then option number second will be a correct answer. Now question number 76, if height and slant height of cone, cone की हाइट और स्लैंट हाइट दी हुई है, हाइट कितनी है 21 सेंटीमीटर और स्लैंट हाइट दी हुई है 28, 28 centimetre respectively, then volume, volume के का फॉर्मूला क्या होता है 1 upon three pi R square H, मतलब एल का वहां पे काम नहीं है, आपको पता है एल स्क्वायर इक्वल्स टू क्या होता है H square plus R square. L कितना है आपका 28, 28 का स्क्वायर कितना होता है 784, एच कितना है आपका 21, 21 का स्क्वायर कितना होता है 441 प्लस आर स्क्वायर। ट्रांसफर करेंगे, इससे आर स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी, माइनस किया 3 माइनस किया 4 माइनस किया 3 इक्वल्स टू आर स्क्वायर।
आर स्क्वायर की वैल्यू आ गई 343। नाउ क्या करेंगे हम, फॉर्मूला क्या होता है वॉल्यूम का, volume equals to one upon three pi R square H. One upon three का वन अपॉन थ्री, पाई की जगह twenty two upon seven, R square की जगह आ जाएगा 343 और एच की जगह आ जाएगा आपका 21। 7 से 3 टाइम, 3 से 3 कैंसिल आउट हो गया, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, then option will be a 7 5 4 6 will be a correct answer, centimetre cube. ठीक है, तो ये ऑप्शन कौन सा है आपका, option number first will be a correct answer. Now the distribution frequency of 5, सीधा सा पूछ रहा है 5 की फ्रीक्वेंसी क्या है, मतलब 5 कितनी बार आया हुआ है, चेक चेक कर लेते हैं। देखो ये 1 time, 2 time, 3 time, 4 time, 4 time अपने को 5 मिला है, तो कितने टाइम्स है, option number second will be a correct answer. Now a dice is thrown once, probability of a getting even prime number. Dice को हम फेंक रहे हैं और हमें क्या चाहिए, इवन प्राइम नंबर। अब प्राइम नंबर होना चाहिए, इवन होना चाहिए, तो इवन प्राइम नंबर सीधा सा बोल रहा है, इवन प्राइम नंबर कौन सा होता है, ओनली एंड ओनली 2 होता है। ठीक है, तो अब 2 डाइस के अंदर कितनी बार आता है, 1 टाइम्स, और टोटल रिजल्ट कितने होते हैं, 6, तो 1 upon six, 1 upon six, option number third will be a correct answer. Now prime factorization of 176, prime factorization check करना है किसका, 176, अपने को पता है one, 196, 196 इक्वल्स टू क्या होता है, 2 की पावर 2 इंटू 7 की पावर 2। अब ये कह रहा है इनकी पावर्स का सम 2 एंड 2 कितना होता है, ये क्या बोल रहा है sum of powers of prime factors, तो 2 एंड 2 कितना होता है 4, तो option number fourth will be a correct answer. Now in the question number 80, alpha and beta are zeros of polynomial of x square plus 2x plus 1, then value of 1 upon alpha plus 1 upon beta. तो हमें पता है पॉलिनोमियल के अंदर अल्फा प्लस बीटा क्या होता है, माइनस बी अपॉन ए, कितनी वैल्यू आ जाएगी minus two, and alpha beta क्या होता है सी अपॉन ए, क्या आ जाएगा 1। अब यहाँ पे बात कर रहे हैं 1 upon alpha plus 1 upon beta, इस वैल्यू में हम बात करेंगे तो दोनों का एलसीएम लेंगे, क्या आ जाएगा अल्फा बीटा और ऊपर हो जाएगा बीटा प्लस अल्फा, और बीटा प्लस अल्फा की वैल्यू कितनी है माइनस टू, और अल्फा बीटा की वैल्यू क्या है 1, माइनस टू अपॉन वन कितना होता है माइनस टू, तो option number second will be a correct answer. Semi perimeter of a rectangular garden, perimeter rectangular garden का क्या होता है 2 इंटू एल प्लस बी, तो अब सेमी पेरीमीटर मतलब एल प्लस बी दे रहा है, L plus B equals to कितना है आपको दिया हुआ है semi perimeter of rectangular garden is 36 metre. L plus B आपको दिया हुआ 36। फिर आपको देखो यहाँ पे रिलेशन दिया हुआ है of a rectangular garden whose length is 4 metre more than breadth, मतलब लेंथ का रिलेशन दिया हुआ है, length equals to breadth plus 4। Okay, तो लेंथ की जगह ब्रेड्थ प्लस 4 लगा देंगे तो b plus 4 plus b equals to 36। Transfer किया उधर तो क्या हो जाएगा 2b इक्वल्स टू 32। यहां से b की वैल्यू आ गई कितनी 16 सेंटीमीटर, और b यहां पे रख दो, L equals to 16 plus 4 कितना आ जाएगा 20 centimetre, 20 centimetre. Option number second will be a correct answer. Now roots of equations will be not real. Real नहीं होता है, रियल का आपको सीधा सा केस पता है डिस्क्रिमिनेंट में b square minus four A C should be less than from 0। तो क्या हो जाएगा option number first will be a correct answer. Now the question number 83, the first term of an arithmetical progression is 5। एक अर्थमेटिकल प्रोग्रेशन का आपको फर्स्ट टर्म दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है? 5 दिया हुआ है, मतलब आपको ए की वैल्यू गिवन है कितनी है आपकी 5। And last term, last term को हम सिंपली एल भी बोलते हैं और ए एन भी बोलते हैं, तो लास्ट टर्म की जगह हमने एप्लीकेबल कर दिया A N equals to 45। If sum of all terms is 400, sum of all terms means Sn हो गया, Sn equals to क्या हो गया 400। Then number of terms is, number of terms, तो यहाँ पे हम फॉर्मूला एप्लीकेबल करेंगे, सिंपल सा formula Sn equals to n upon 2 a plus an, Sn equals to n upon 2 a plus an, ये फॉर्मूला हम एप्लीकेबल करेंगे। Sn की वैल्यू कितनी है 400 equals to n upon 2, a की वैल्यू कितनी है 5 और an की वैल्यू कितनी है 45। ठीक है, तब फोर प्लस फाइव प्लस फोर्टी फाइव कितना होता है 50, क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो n की वैल्यू आ जाएगी, क्या आ जाएगी 400 इंटू फोर हंड्रेड, यहां से देखो यहाँ पे एक सेकेंड, 400 इंटू 2 अपॉन 50, तो 50 के टेबल से ये गया आपका how much times 50 into 8 400 and 8 into 2 कितना होता है 16, सो 16 will be a correct answer. 16 कौन सा आंसर सही है आपका? Option number 3 will be a correct answer. Now question number 84 क्या दिया हुआ आपको?
The coordinate of point which divide line segment joining 4 comma minus 3 and 8 comma 5 internally it the 3 ratio 1, मतलब एक लाइन सेगमेंट दिया हुआ है, उसकी रेशियो दिए हुए क्या दिए हुए 4 कॉमा माइनस थ्री पहला पॉइंट दिया हुआ है, और दूसरा क्या दिया हुआ है 8 कॉमा 5। ये पॉइंट दिया हुआ है आपको, क्या दिया हुआ है ए दिया हुआ है। ए क्या कर रहा है, इस लाइन सेगमेंट को 3 रेशियो 1 के अंदर डिवाइड कर रहा है। अब 3 रेशियो 1 के अंदर डिवाइड कर रहा है तो इसको हमने m1 बोल दिया और इसको हमने m2 बोल दिया। तो अब फॉर्मूला होता है, क्या होता है x फाइंड करने का, इसके कोऑर्डिनेट मान लोगे x कॉमा y, तो x फाइंड करेंगे तो x का फॉर्मूला होता है m1 x2 plus m2 x1 upon m1 plus m2। ठीक है, अब m1 की वैल्यू कितनी है आपकी 3 और x2 की वैल्यू कितनी है 8, 3 इंटू एट कितना हो गया आपका 24, m2 की वैल्यू कितनी है 1 और x2 x1 की वैल्यू कितनी है 4, कितना आ गया 4 अपॉन m1 प्लस m2 मतलब 3 प्लस 1, 3 प्लस 1 कितना हो गया 28 अपॉन 4, 28 अपॉन 4 कितना होता है 7, तो x की वैल्यू 7 आनी चाहिए, तो x की वैल्यू 7 आपके ऑप्शन नंबर सेकंड के अंदर भी है और फोर्थ के अंदर भी है। तो अब y की वैल्यू भी फाइंड करनी पड़ेगी, तो y का फॉर्मूला भी सेम हो जाएगा, क्या हो जाएगा m1 y2, m1 y2 plus m2 y1 upon m1 plus m2। ये फॉर्मूला में एप्लीकेबल करेंगे। अब m1 की वैल्यू, m1 कितना है 3 और आपकी y2 की वैल्यू कितनी है 5, 3 इंटू फाइव कितना हो गया 3 इंटू फाइव हो गया 15। ठीक है, और अब m2 की वैल्यू बात करते हैं, m2 की वैल्यू कितनी है 1 और y1 की वैल्यू कितनी है माइनस थ्री, तो 1 इंटू माइनस थ्री थ्री हो गया upon m1 plus m2 कितना आ गया 4, तो 15 माइनस थ्री कितना होता है 12, 12 अपॉन 4 कितना होता है 3, तो आपकी इसकी वैल्यू कितनी, y की वैल्यू कितनी आ गई 3, तो option number second will be a correct answer. आपको दिया हुआ if tan 2a equals to cot a minus 18 where 2a is an acute angle then find the value of a। अब देखो ये आपका कॉम्प्लीमेंट्री आइडेंटिटी वाला फॉर्मूला आ जाएगा, तो यहाँ पे क्या करेंगे दोनों में से एक को कॉम्प्लीमेंट्री आइडेंटिटी के टर्म में कन्वर्ट करेंगे। तो हमने मान लो क्या कर दिया, हमने tan को कन्वर्ट कर दिया, तो ये क्या हो जाएगा cot 90 माइनस 2a, ठीक है, इक्वल्स टू हो गया cot a माइनस 18। ठीक है, अब यहाँ पे क्या करेंगे, दोनों साइड में कॉट आ गया तो दोनों कॉट के दोनों एंगल्स जो हैं, दोनों एंगल्स कौन से, एक 90 माइनस टू ए और एक a माइनस एटीन, दोनों को कंपेयर कर लेंगे। तो दोनों को कंपेयर करेंगे तो क्या हो जाएगा, दोनों इक्वल हो जाएंगे, तो 90 minus two A equals to A minus eighteen. तो ट्रांसपोर्टेशन करेंगे, ट्रांसपोर्टेशन टू ए का उधर ट्रांस, ट्रांसपोर्ट हो गया और 18 का इधर ट्रांसफर हो गया।
तो अब 18 माइनस का था प्लस का हो जाएगा, तो 90 प्लस 18 कितना हो जाएगा 108, 2a का ट्रांसपोर्ट हो जाएगा, तो a प्लस 2a कितना हो जाएगा 3a। अब क्या करेंगे, a की वैल्यू फाइंड करनी है तो 3 का डिवाइड करेंगे, तो a equals to 108 upon 3 कितना आ जाएगा 36, 36 डिग्री विल बी आंसर। अब ये भी चेक कर लेते हैं, आपको क्या बोला है 2a will be acute angle, और 36 इंटू 2 क्या होता है 72 डिग्री, वो एक्यूट एंगल ही है, means 36 degree will be a correct answer. Next question number 86, if the shadow of pole is a 6 metre and is a 2 root 3 metre long, क्या बोला हुआ है, if shadow of pole, of दे दिया मतलब इसका इससे कनेक्शन नहीं है, is a 2 root 3 metre long, मतलब एक पोल की जो शेडो है वो कितनी है 2 रूट 3 मीटर, मतलब ये पोल बना दिया, उसकी जो शेडो है, शेडो क्या मिल रही, मिल रही है हमें 2 रूट 3 मीटर, और बीच में एक नई बात डाल दी, हाइट इज 6 मीटर, मतलब पोल की हाइट कितनी है 6 मीटर है, तो 6 मीटर पोल की हाइट है। अब now find the angle of elevation of sun, sun के एंगल ऑफ एलिवेशन बताना है, तो एंगल ऑफ एलिवेशन मतलब थीटा हो गया, तो थीटा फाइंड करना है। तो अब देखो एंगल के सामने आपका क्या होता है परपेंडिकुलर, ये 90 एंगल बनेगा ही बनेगा पोल, 90 एंगल के सामने क्या होता है हाइपोटेनियस, बच गया वो क्या हो गया बेस, मतलब आपको दिया हुआ क्या है परपेंडिकुलर बेस दिया हुआ है, इनके बीच में एंगल फाइंड करते हैं। तो अब एंगल फाइंड करने के लिए क्या हो गया टेन थीटा, तो tan theta equals to perpendicular कितना है 6 और बेस कितना है आपका 2 अंडर रूट 3, 2 की टेबल से ये गया 6 टाइम, 2 की टेबल से ये गया आपका, सॉरी 2 की टेबल से इसको कैंसिल आउट किया तो आपका हो गया 3 टाइम और 3 upon root three, 3 upon root three rationalisation of denominator करेंगे क्या आ जाएगा रूट थ्री, और टेन की वैल्यू रूट थ्री कब होती है at a theta equals to 60 degree, 60 degree पे आपके टेन की वैल्यू रूट थ्री होती है, तो option number third will be a correct answer. आपको दिया हुआ a tangent P Q is at the point P, मतलब एक टेंजेंट दी हुई है पी क्यू कहां पे पॉइंट पी पे, circle of radius 5 centimetre meet a line through O centre and point Q, Q point आपको दिया हुआ है where, where O Q equals to 12 centimetre, then P Q की लेंथ आपको फाइंड करनी है। देखो सिंपल सा बोल रहे एक सर्कल है, चलो सर्कल बना दिया, सेंटर है, ये सेंटर हो गया। अब सेंटर से क्या बोल रहे हैं यहाँ पे आपको एक टेंजेंट बन रही है, ये टेंजेंट बना दी, नाम दे दिया पी, ये हो गया ओ, ठीक है। ये कह रहे टेंजेंट है ना, टेंजेंट का पूरा नाम बना दिया, इसने बना दिया, ये क्यू हो गया, ठीक है, क्यू हो गया। अब इसको इससे ज्वाइन कर दिया, हमें पता है रेडियस और टेंजेंट एक दूसरे के साथ राइट एंगल बनाती है, तो राइट एंगल बन गया। तो राइट एंगल बनने के बाद में ये कह रहा है ओक्यू की लेंथ कितनी है आपकी, आपको दी हुई 12 सेंटीमीटर, रेडियस आपको दी हुई है कितनी दी हुई है 5 सेंटीमीटर, ठीक है। तो 90 एंगल के सामने क्या होता है आपका हाइपोटेनियस, ठीक है। इसको हमने क्या बोल दिया, मान लो परपेंडिकुलर बोल दिया, तो ये क्या हो गया बेस, बेस फाइंड करना है तो क्या हो जाएगा 5 का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर इक्वल्स टू कितना हो गया 12 का स्क्वायर, 12 का स्क्वायर 144, 5 का स्क्वायर 25, तो बी स्क्वायर इक्वल्स टू कितना हो जाएगा 144 माइनस 24, कितना आ जाएगा 119। हमें बेस की वैल्यू फाइंड करनी है तो बेस इक्वल्स टू रूट में 119, तो रूट के अंदर 119 कहां पे है, option number second will be a correct answer. Now question number 88, in the given figure ABCD is a square of a side 18 14 centimetre. आपको एबीसीडी एक स्क्वायर दिया हुआ है, उसकी साइड दी हुई है 14 centimetre and APD and BPC are two semi circles. APD और बीपीसी दो, दो क्या दिए हुए, सेमी सर्कल्स दिए हुए हैं। Then the area of a shaded region, आपको शेडेड रीजन जो दिया हुआ है इसका हमें क्या करना है, एरिया फाइंड करना है, ठीक है। तो हमें क्या, आपको सिंपल से देखने को पता चल रहा है कि आपको स्क्वायर दिया हुआ है, स्क्वायर के अंदर दो सेमी सर्कल्स है, उनको क्या करना है, एक्सक्लूड करना है, माइनस करना है, देन आफ्टर आपका शेडेड रीजन आ जाएगा। तो अब क्या हो जाएगा, स्क्वायर, स्क्वायर के साइड कितनी दी हुई है 14, तो 14 का स्क्वायर का एरिया क्या होता है, साइड स्क्वायर, मतलब 14 का अपने को क्या करना है, स्क्वायर करना है, माइनस करेंगे टू सेमी सर्कल्स, तो क्या हो जाएगा 2 into one upon two pi r square, pi r square, pi की जगह क्या आ जाएगा 22 और अपॉन 7 और आर, ये आपका पूरा सेमी सर्कल के लिए क्या हो जाएगा डायमीटर, डायमीटर कितना हो जाएगा 14, तो रेडियस कितनी हो जाएगी 7, तो 7 इंटू 7 इंटू 7। अब देखो 2 से 2 कैंसिल आउट हो गया, 7 की टेबल से 7 कैंसिल आउट हो गया, 14 का स्क्वायर कितना होता है 196 और 22 इंटू 7 कितना होता है 154। 196 में से 154 माइनस करेंगे तो आंसर विल बी अ 42, 42 आंसर आ जाएगा, 42 सेंटीमीटर स्क्वायर कह सकते हैं। 42 सेंटीमीटर स्क्वायर ऑप्शन कौन सा है, option number first will be a correct answer. Now question number 89 आपको दिया हुआ है solid, if the three solid metal spheres of 6 centimeter, 8 centimeter and 10 centimeter respectively are melted to form a large spheres. तीनों को मेल्ट करके हम लार्ज स्फीयर बना रहे हैं। जब भी मेल्ट करेंगे तो हमें, हमें क्या करना पड़ेगा, तीनों के वॉल्यूम को फाइंड करेंगे, वॉल्यूम फाइंड करने के बाद में सम कर देंगे और उसका जो वॉल्यूम है नए वाले जो भी बॉडी बन रही है उसके वॉल्यूम के इक्विवेलेंट हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, मान लो ये रेडियस आर वन है, ये आपकी आर टू है और ये आपकी आर थ्री है, और न्यू जो भी सॉलिड बन रहा है, लार्ज सॉलिड बन रहा है, उसकी रेडियस हो गई कैपिटल आर, ठीक है। तो हमने बोल दिया R pi sorry four upon three pi r cube equals to four upon three pi r one cube plus r two cube plus r three cube. इन सारों को four upon three pi common ले लिया, फोर अपॉन थ्री पाई से फोर अपॉन थ्री पाई कट गया, तो r cube equals to r one कितना है सिक्स, सिक्स का क्यूब कितना हो गया टू वन सिक्स, आर टू कितना है आपका एट, एट का क्यूब कितना हो जाएगा फाइव पॉइंट टू, आर थ्री कितना है टेन, टेन का क्यूब कितना हो जाएगा थाउजेंड। अब इन तीनों को प्लस करेंगे तो क्या हो जाएगा आर क्यूब इक्वल्स टू, सारों को प्लस करने पे क्या आ जाएगा वन सेवन टू एट, और वन सेवन टू एट क्या होता है ट्वेल्व का क्यूब, ठीक है। तो हम दोनों को एक कंपेयर करेंगे तो दोनों आपकी पावर सेम है, तो बेस शुड बी सेम, तो आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी ट्वेल्व, तो आर इक्वल्स टू कितना twelve centimetre, twelve centimetre, so that we can say option number fourth will be a correct answer. Now in the usual notation given formula x bar equals to a plus h summation fu fi ui upon summation fi, the value of ui will be a simple सा पता है ui क्या होता है आपका, जब भी हम क्या करेंगे एज्यूम मीन फाइंड करेंगे तो एज्यूम मीन को हम क्या करेंगे जो हमारी वैल्यूज होती है xi होती है उसमें से माइनस कर देंगे और अपॉन क्या करेंगे जो आपका ग्रुप इंटरवल है ग्रुप इंटरवल का डिवाइड कर देंगे। तो x हमें पता है u इक्वल्स टू क्या होता है x minus a upon h, x की डिफरेंट वैल्यू होगी तो xi लगा दिया, तो ये क्या हो जाएगा option number second will be a correct answer. Okay.